हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो, आज का लेक्चर क्या है? एनिमल्स, AWESOME ANIMALS के बारे में हम कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को देखने वाले हैं। आइए, तो यहाँ पे आपको कुछ एनिमल्स नजर आ रहे हैं। यहाँ जैसे ये आपको कंगारू दिख रहा है, कैट दिख रही है, अलग-अलग एनिमल्स है। यस, आइए तो सबसे पहले हम पहले एनिमल के बारे में जानते हैं। Ostrich can run faster than horse. जो ये पिक्चर में आपको एनिमल दिख रहा है, इसका क्या नाम है? ये है ऑस्ट्रिच, और ये हॉर्स से भी तेज दौड़ता है, है ना। फिर आ जाते हैं and the male ostrich can roar like lion. जो मेल ऑस्ट्रिच होते हैं वो शेर की तरह दहाड़ते हैं। कैसे शेर बहुत जोर से चिल्लाता है ना, शेर क्या करता है? दहाड़ता है बहुत जोर से, हाँ ऐसे करके। तो ये ऑस्ट्रिच भी शेर की तरह दहाड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर दूसरी पिक्चर में आपको क्या दिखाई दे रहा है? Kangaroo. Kangaroo use their tail for balance. So if you lift a kangaroo tail off the ground it can't hop. तो जो ये कंगारू होते हैं, आपने देखा होगा इनके आगे वाले दो हैंड्स होते हैं बहुत छोटे-छोटे होते हैं, और पीछे वाली जो टांगे होती हैं वो कितनी लंबी होती हैं, लेग्स बहुत बड़े-बड़े होते हैं और हैंड्स छोटे-छोटे होते हैं। तो जो ये कंगारू की टेल होती है वो कंगारू को बैलेंस करने में मदद करती है। ओके बेटा, फिर आ जाते हैं नेक्स्ट, थर्ड है cat. A cat has 32 muscles in each ear. All the better for them to eavesdrops on your conversation. तो जो कैट होती है, कैट की ईयर में, कैट के ईयर में मतलब कान में thirty two, uh, sorry, 32 muscles होती है, और वो बहुत छोटी-छोटी, मतलब ऐसे वो बातें सुनती है। अगर आप कैट के सामने बातें करोगे तो अपने कान वान हिला के बिल्कुल सीरियस आपकी बातों को सुनती है, तो कन्वर्सेशन इजीली सुन पाती है, क्योंकि उनकी ईयर में क्या होते हैं, 32 मसल्स प्रेजेंट होते हैं, है ना। फिर आ जाते हैं नेक्स्ट पिक्चर, क्या, क्या शो कर रही है? बताओ बताओ बताओ, जल्दी से बोलो क्या है ये? वाओ, दिस इज बटरफ्लाई। तो बटरफ्लाई कैसे करती है? देखो, butterfly have two compound eyes consisting of thousand of lenses, yet they can only see the color red, green and yellow. जो बटरफ्लाई होती है उनकी आईज में थाउजेंड ऑफ लेंसेज प्रेजेंट होते हैं, लेकिन ये जो कलर देख पाती है वो सिर्फ तीन कलर देख पाती है, कलर रेड, ग्रीन और येलो, तो तीन कलर बटरफ्लाई देख पाती है। फिर आ जाते हैं आगे की तरफ। ये है, ये कौन है? Snail. Snail can grow back a new eye if it lose one. तो जो ये स्नेल्स होते हैं, अगर इनकी एक आंख खत्म भी हो जाए, डिस्ट्रॉय भी हो जाए, तो इनकी नई आंख आ जाती है, है ना। तो यहाँ पे इनकी आंखें होती हैं, तो अगर एक डिस्ट्रॉय भी हो रही है तो फिर एक न्यू आई आ जाती है। यस, बिल्कुल। देन आ जाते हैं इस पिक्चर पे क्या लिखा हुआ है, dogs nose print are as unique as human fingerprint and can be use to identify them. तो जैसे कुछ पता करने के लिए भाई, आपके फिंगरप्रिंट्स लिए जाते हैं कि ये पर्सन वही है कि नहीं है, तो हर एक पर्सन का फिंगरप्रिंट अलग होता है। आपने भी कभी-कभी फिंगरप्रिंट लगाया होगा ना, तो फिंगरप्रिंट जैसे लगाते हैं तो पर्सन की आइडेंटिफिकेशन होती है। तो डॉग को आइडेंटिफाई करने के लिए उनको क्या किया जाता है, उनका जो फिंगरप्रिंट नहीं लेते, उनका क्या लेते हैं, नोज प्रिंट। तो उसका नोज प्रिंट अगर हम ले लेते हैं तो पता लगता है कि ये कौन सा डॉग, आइडेंटिफाई कर लिया जाता है नोज प्रिंट के द्वारा डॉग्स को। तो ये कुछ पिक्चर्स के कुछ एनिमल्स हैं जिन्हें देख के आपके, आप इनके इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को पता कर सकते हैं। तो कैट में इंटरेस्टिंग फैक्ट क्या, इनमें इनके ईयर में 32 मसल्स होती हैं, बहुत ज़्यादा ये सुनने की क्षमता रख, रखती है, है ना। और कंगारू अपनी टेल से बैलेंस बनाता है। और ऑस्ट्रिच ये क्या करता है, ये घोड़े से भी बहुत ज़्यादा तेज दौड़ता है। बटरफ्लाई क्या करती है, बटरफ्लाई सिर्फ तीन कलर देख पाती है, रेड, ग्रीन, येलो। स्नेल्स क्या करते हैं, इनकी एक आंख अगर फूट भी जाए तो दूसरी आंख आ जाती है, है ना। तो इसकी आई क्या हो सकती है, फिर से रीजनरेट हो सकती है। और डॉग्स क्या करते हैं, डॉग्स की नोज से फिंगर नोज प्रिंट लिया जा सकता है डॉग को आइडेंटिफाई करने के लिए। Yes, so students, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। Okay, thank you so much.